हे दोस्तों फिर से एक बार आपका स्वागत है हमारे चैनल टेकनिकल दिल साथ में और आज इस वीडियो में आपको ये बताऊंगा Snack Video App को अपने Mobile में इस्टोल करने के लिए आपको Play Store में जाना होगा और यहाँ पर आपको सर्च करना होगा Snack Video जैसे ही आप यहाँ पर Snack Video सर्च करोगे तो आपके सामने Snack Video Application आ जाएगे आपको सिंपल Snack Video Application को अपने Mobile में डाउनलोड और इस्टोल कर देना है उसके बाद Snack Video App को आप आसानी से अपने Mobile में यूज़ कर सकते हैं मैंने पहले से ही Snack Video Application को अपने Mobile में श्टोल कर रखा है तो हम यहाँ पर Snack Video App को Open कर लेते हैं जब आप Snack Video App को Open करते हैं तो आपको यहाँ पर अलग-लग वीडियो जोगरा मिल जाती है Snack Video App में आपको बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियो जोगरा मिल जाती है अब दोस्तो Snack Video App में आपको अपनी वीडियो डिलीट करने के लिए यह पता होना चाहिए आपकी वीडियो कहाँ पर है आपकी वीडियो आपको प्रोफाइल में मिल जाएगी और आपको प्रोफाइल ओपन करने के लिए नीचे यहाँ पर प्रोफाइल फिचर दिया गया है notification icon के बगल में आपको यहाँ पर सबसे नीचे कोने में आपको एक profile का icon दिया गया है जैसे ही आप यहाँ पर profile पर click करोगे तो आपको यहाँ पर आपकी profile दिखाए देगी और नीचे आपको यहाँ पर वो सभी वीडियो दिखाए देंगी जो वीडियो आपने Snack वीडियो एप पर अपलोड की है अब दोस्तो Snack वीडियो एप से वीडियो को डिलिट करने के लिए आपको उस वीडियो को ओपन करना है जिस वीडियो को आप डिलिट करना चाहते हैं जैसे कि हमने हाँ पर ये वीडियो पोस्ट की थी अगर हम इस वीडियो को delete करना चाहते हैं तो हमें यहाँ पर more पर एक बार click करना होगा और उसके बाद अगर आप नीचे ध्यान से देखोगे तो आपको यहाँ पर एक delete का feature दिया गया है उसके साथ आपको यहाँ पर private feature भी दिया गया है अगर आप वीडियो को private करना चाहते हैं delete नहीं करना चाहते तो आप वीडियो को private भी कर सकते हैं और यहाँ पर click करने के बाद आप वीडियो को delete भी कर सकते हैं तो हम यहाँ पर delete पर click करते हैं इस तरह आप Snack वीडियो एप में अपना वीडियो डिलेट कर सकते हैं और मुझे उम्मीद है आपको हमारा यह वीडियो पसंदाया होगा इसलिए वीडियो को चल्दी से लाइक कर दीजिए अपने सभी दोस्तों में वटस पर सेर कर दीजिए और हमारी यह वीडियो देखने के लिए आपका तह दिल से सुक्रिया